दोस्तों, कुछ दिन पहले YouTube के comment बॉक्स में एक भाई ने ना मुझसे एक सवाल पूछा। उस भाई का सवाल ऐसा था कि उस भाई ने मुझसे ऐसा पूछा कि भाई मुझे ना एक औरत बहुत ज़्यादा पसंद है और मैं ना उसको तहे दिल से पटाना चाहता हूँ। मतलब मुझे ना वो औरत बहुत ज़्यादा पसंद है और मुझे ऐसा लगता है कि मैं उसको कैसे भी करके पटाऊँ, पर वो औरत ना शादीशुदा औरत है, मतलब उस औरत की शादी हो चुकी है और उस औरत की उम्र ना मुझे ऐसा लगता है कि 30 के ऊपर होगी, मतलब 35, 40, 45। तो ऐसी औरत को कैसे पटाऊं? दोस्तों मैंने उस भाई को ऐसा बोला कि भाई इस टॉपिक के ऊपर ना मैंने ऑलरेडी बहुत ज़्यादा वीडियो बनाई है, पर उस भाई ने मुझे ऐसा बोला कि भाई मुझे पता है, पर तू ना मुझे कुछ ऐसा एक तरीका बता कि, कि जिस तरीके का इस्तेमाल करके मैं उस औरत को ना इजीली इम्प्रेस कर सकूं। दोस्तों उस भाई के रिक्वेस्ट का आदर करते हुए मैंने ऐसा सोचा कि मैं इस भाई के रिक्वेस्ट के ऊपर एक स्पेशल डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा और आप सभी को इसका जवाब दे दूंगा। दोस्तों अगर आपको जानना है ना कि 30 के ऊपर की शादीशुदा औरत को कैसे पटाए, तो आज का वीडियो दोस्तों पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो को। दोस्तों देखो, किसी भी शादीशुदा औरत को पटाने से पहले आपको एक बात दोस्तों जाननी पड़ेगी कि शादीशुदा औरत मतलब जिस औरत का पति ऑलरेडी है, तो वो औरत ना किसी दूसरे पुरुष से क्यों पटती है। जी हाँ दोस्तों, शादीशुदा औरत अपना पति होने के बावजूद वो किसी दूसरे पुरुष के साथ संबंध क्यों बनाती है। दोस्तों इसका मतलब क्या है कि जब उस औरत का पति उसको कोई ना कोई एक चीज़ देने में असक्षम होता है, या फिर जब उस औरत का पति उसके नज़र में इतना अच्छा नहीं होता है, तो ही दोस्तों वो औरत ना किसी दूसरे पुरुष के साथ संबंध बनाती है। दोस्तों इसका मतलब क्या हुआ कि अगर किसी भी औरत का पति एकदम अच्छा है, अगर वो पति उसको सभी प्रकार के सुख देता है, तो ऐसी औरत को पटाना ना दोस्तों एकदम दोस्तों मुश्किल होता है। दोस्तों आपको दोस्तों सबसे पहले दोस्तों क्या करना है कि आप जिस औरत को पटाना चाहते हो तो उस औरत के पति के बारे में आपको सभी जानकारी दोस्तों प्राप्त करनी है। मतलब उसका पति कैसा है, उसका पति मतलब क्या करता है, मतलब उसका पति उसको सभी प्रकार के सुख देता है कि नहीं, मतलब दोस्तों सभी प्रकार की जानकारी आपको दोस्तों पता करनी है। दोस्तों अभी मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा कि दोस्तों अगर आप मोटा मोटी देखोगे ना दोस्तों, तो हर औरत को ना दोस्तों तीन प्रकार की जरूरतें होती है। सबसे पहली, औरत को ऐसा लगता है कि मेरा पति ना मुझे बहुत ज्यादा टाइम दे और मेरा पति ना मेरे ऊपर बहुत ज्यादा प्यार करे। उसके बाद दोस्तों जो दूसरी जरूरत होती है और दोस्तों कौन सी होती है कि हर औरत को लगता है कि मेरा पति ना मुझे सभी प्रकार के फाइनेंशियल सुख दे। मतलब अगर उसको ऐसा लगा कि मुझे ना ऐसी ऐसी साड़ी को खरीदना है, मुझे ऐसी ऐसी ज्वेलरी को खरीदना है, तो उसको खरीदने के लिए पैसा लगता है दोस्तों। तो हर औरत को ऐसा लगता है कि मेरा पति ना मुझे बहुत ज़्यादा पैसा दे ताकि मैं सभी प्रकार की चीज़ों को खरीद सकूँ। उसके बाद दोस्तों जो तीसरे प्रकार की ज़रूरत होती है और दोस्तों कौन सी होती है कि हर औरत को ऐसा लगता है कि मेरा पति ना मुझे शारीरिक संतुष्टि बहुत ज़्यादा दे, मतलब जब मैं उसके साथ बिस्तर पे जाऊँ ना तो वो मुझे पूरा का पूरा सेटिस्फेक्शन दे। दोस्तों अगर आप देखोगे ना तो पैसा, प्यार और सेक्स, ये तीन प्रकार की ज़रूरतें दोस्तों होती है ना, ये औरत की मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट ज़रूरतें होती है। दोस्तों आपको देखना है कि क्या उसका पति उसको प्यार नहीं करता, क्या उसका पति उसको पैसा नहीं देता, क्या उसका पति उसको शारीरिक संतुष्टि बिल्कुल भी नहीं देता। तो अगर आपको ऐसा पता चल गया कि उसका पति ना उसको प्यार नहीं करता, तो आपको ना उसके पति की जो कमजोरी है उसको पकड़कर वो कमी आपको दोस्तों भरनी है। मतलब अगर उसका पति उसको प्यार नहीं ना करता तो आपको उसके ऊपर प्यार करना है। अगर उसका पति उसको पैसा बिल्कुल भी नहीं देता तो आपको दोस्तों अपना पैसा खर्च करके उसकी ज़रूरतों को पूरा करना है। मतलब दोस्तों मैं आपको बताना दोस्तों क्या चाहता हूं कि जो उसका पति उसके लिए नहीं करता वो दोस्तों आपको उसके लिए करना है। और दोस्तों जिस दिन आपने वो चीज़ कर दी जो उसका पति उसके लिए नहीं करता, दोस्तों उस दिन ना दोस्तों वो औरत ना एक सौ एक टक्का दोस्तों आपसे पटेंगी। इसकी गारंटी दोस्तों मैं अभी यहाँ पर आपको दे सकता हूँ। दोस्तों फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।